जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, ओम का जप करने से हमारे शरीर में क्या होता है? भक्तों, बहुत ही अच्छा प्रसंग है, बड़े ध्यान से सुनिए। देखिए भक्तों, मंत्र तो बहुत हैं, मंत्रों की कोई कमी नहीं, जिसको जो अच्छा लगता है वह उसी मंत्र का जाप करता है। लेकिन जो हम आपको बताने जा रहे हैं वह एक ऐसा मंत्र है कि उससे पावरफुल और कोई मंत्र है नहीं, क्योंकि वह मंत्रों का राजा भी कहा जा कहा जाता है, क्योंकि राजा तो राजा ही होता है और प्रजा प्रजा ही होती है। तो भक्तों, बड़े ध्यान से सुनना और कोशिश करना कि उसका आप जप भी करें तो आपको हर तरह का लाभ होगा, आपको शारीरिक लाभ भी होगा, आध्यात्मिक भी लाभ होगा और आपके अंदर मानसिकता का भी परिवर्तन होगा। तो भक्तों, वह क्या है कि ओम का अगर ओम का अगर हम जाप करते हैं तो हमारे शरीर में क्या क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनने की बात है, क्योंकि यह जो ओम है यह मंत्रों का राजा है। कोई भी मंत्र लें आप, किसी भी तरह का मंत्र जाप करें, उससे पहले ओम जरूर बोला जाता है, इसलिए कहते हैं यह मंत्रों का राजा है ओम। लेकिन खाली ओम का जाप बहुत कम लोग करते हैं, क्योंकि मंत्रों का जाप तो करते हैं लेकिन ओम का जाप बहुत कम लोग कर पाते हैं और कुछ लोग तो यह जानते ही नहीं कि खाली ओम का भी जाप करना चाहिए। तो भक्तों, अब आप ये समझ लें कि ओम के जप करने से शरीर में क्या-क्या होता है। हमारे शरीर में सबसे पहले अगर हम निरंतर ओम का जाप करते हैं तो हमारे शरीर के अंदर जो भी बीमारियां हैं वो धीरे-धीरे ठीक होने लग जाती हैं। और अगर लगातार हम इसका अभ्यास कर लेते हैं और करते ही रहते हैं और प्रतिदिन करेंगे तो हमारे अंदर जो भी बीमारियां हैं वह ठीक होने लगेंगी। और एक समय ऐसा आएगा, अगर आपने ये ओम का जाप नहीं छोड़ा तो बीमारी बिल्कुल समाप्त हो सकती है। लेकिन वह तब होगा जब आप लगातार करेंगे बिना नागा के।
तो ये तो रही शरीर की बात कि आपको जो बीमारियाँ हैं वो आएँगी नहीं, और अगर आई हुई हैं तो धीरे धीरे समाप्त हो जाएँगी। नंबर दो, मानसिकता। अगर आप प्रतिदिन इसका ओम का जप करेंगे तो आपकी मानसिकता अपने आप ही सात्विकता की तरफ, आध्यात्मिकता की तरफ अपने आप बढ़ने लग जाएगी। आपको बढ़ाने की आवश्यकता नहीं है, वह अपने आप ही बढ़ जाएगी, क्योंकि यह जो ओम का जप है वह हमें आध्यात्मिक से पूरी तरह से जोड़ने का प्रयास करता है, और अगर लगातार करते हैं तो पूरी तरह जुड़ ही जाते हैं। तो आपके मन की जो स्थिति है वह एकदम बदल जाएगी और वह आपको आध्यात्मिकता से परमात्मा तक पहुँचने का जो रास्ता है वहाँ तक आपके मन की स्थिति पहुँचने लग जाएगी। नंबर तीन, आपकी जो आध्यात्म आध्यात्मिकता है, जो आपका परमात्मा तक का पहुँचने का जो रास्ता है वह बहुत जल्दी ही खुल जाएगा, और अगर उसमें कुछ रुकावट है तो वह भी दूर हो जाएगी। ओम, केवल ओम का जप करने से। भक्तों, आप यह ओम का जप जरूर करके देखें और अपनी शारीरिक कोई बीमारी है उसे भी निजात पा सकते हैं और मन को शुद्ध भी बना सकते हैं और आध्यात्मिकता की राह पर आप पूरी तरह से चल पाएंगे। और अगर आपने अच्छी तरह से इसका ओम का जप कर लिया तो आपको वह रास्ता भी मिल जाएगा, आपको वह जगह ढूंढनी नहीं पड़ेगी कि परमात्मा कैसे मिलेगा और परमात्मा क्या है, परमात्मा कैसे है, परमात्मा तक कैसे पहुंचा जाए। वह ओम के जप से आपको सब कुछ पता लग जाएगा और आप परमात्मा की पाने की चाह में जो भी आप करते हैं करते रहें, लेकिन इस ओम का जप ज़रूर करें तो आपको हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी। और सबसे बड़ी सफलता तो आपको आपके शरीर में आपकी बीमारियां ठीक होने लगेंगी, नई बीमारियां आएंगी नहीं। और जो हमारी टॉप क्लास स्थिति है, जो हम जिस काम से इस दुनिया में आए हैं, परमात्मा से मिलने के लिए यह शरीर मिला है, तो उसके लिए भी आपको अनेकों रास्ते इसके जाप से अपने आप मिल जाएंगे और वो आप परमात्मा के रास्ते में लग जाएंगे और एक समय ऐसा आएगा, अगर आप लगातार विश्वास के साथ लगे रहे तो आपको परमात्मा की प्राप्ति का रास्ता अवश्य मिलेगा और आपको परमात्मा की फिर प्राप्ति भी ज़रूर होगी। तो प्यारे भक्तों, आप समझ गए होंगे। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।